परम सन्मान जो गुरु स्वारे हो वाह गुरु जी का खाल्सा वाह गुरु जी की फते सिख मिशनी का अले लिद्या न बलाओं चल नहीं सेमसी गुर्मत क्लास युएस से विचा आप सारे आंदा स्वागत है आप सारे आनुजी आया आप जी जान दे हो सिख ते आसनल सबंदत कि कैम विशासी पिछले तेन कहा होते हैं तो शुरु किता है जिना सरोतां तो ते आस बंढ़ दे हन उना सरोतां दा असलियत की है उना सरोतां दे स्चाई की है केड़े केड़े सरोत सानों मिल दे हन ते आस दे ए विचारा अस्वी आप जिदे नालगा तर संजियां कर रहे हैं पिछले हफ्ते विचार असी पाई बाले वाली जन्म साखी दी पड़चोल शुरू किती सी तो उससे लड़ीन वगे तोर्दयां होयां आज वीर प्राब किरतन सिंग जी आप जीदे नाल सिकते आख़े सरोत जन्म साखियां पाई बाले वाले जन्म साखी असल वेच सच की है ए आप जीदे नाल विचार असांजियां कर रहे हां बेंती कर रहे हां वीर प्राब किरतन सिंग जी नू कि आज दी विचार अराम करो वीर प्राब किरतन सिंग जी ओ वाहिकर जी का खालसा वाहिकर जी की होटे एक ओंकार सत नाम करता पुरख निर्पाओ निर्वैर अकाल मुरत अजुनी सैभं गुर्पर्शा वाहि गुर्जी का खाल्सा वाहि गुर्जी की फते पिछले अफ़ते सी पाई बाला जी वाली जनम साखी जड़ी है ओदी विचार शिरू कीती सी ओदे बारे विद्वाना दियां कुछ राए भी आप जी देनाल दिती हैं सन और भी देनाल सबंदत कुछ विशे डिसकस कीते सन आज जसी इदे बारे थोड़ी जई होर विचार करके इस मापती करनी है उस्तवाद इस दे बारे अगर आप जी दे मानेच कोई विचार या स्वाल होंगे उना बारे गल करांगे जिस तरह के पाई बाले वाली साखी दे अराम दे विच्ची लिखिया गया है कि गुरु अंगत पात्षा दे हुकम ना लिखी गई पाई बाले ने लिखवाई ते पैडे मुखे ने लिखी तो जे पाई बाले वलो लिखाई गई ते पाई पैड़े मुखे ने इन्नों लिखारी दे वज्जों लिख्या तो पहली गहल जड़ी दमाग दे वेच आंदी है के ये साखी पाई बाले वलो दसी गई फस्ट परसन दे वेच उनी चाहिए दी सी के असी ये थे गए इस तरह कीता मैं ते गुरुणानिक साव इस तरह अग्ये वदे इस तरह चले इस तरह गलबत होई पर उत्थे हर थांदे उत्थे पाई बाले नो एक थर्ड परसंदे तार्टे ही ट्रीट कीता होई है कि पाई बाला नाला हा, पाई बाला मुद्धिक हने वेले वे नाल सी, इस किसम दिये जड़े डायला जड़े हने परपूर हने इस जनम साखी देवे, जड़े शुरू तो ही साड़े दमाग देचे शंका पैदा कर देंदे हन, शंका तकी, जड़े ये गल्स पष्ट कर कि पाई बाले वलो लिखवाई नहीं गई, बलके पाई बाले दा नाम जड़ा है देवे शामल कीता है, ति जड़े इस जनम साखी दा नाम भी इसी देखी है, वे नहीं है कि पाई बाले वलो लिखवाई गई जनम साखी, एदा बड़ा एक चतराई दे नाल पाई बाले व लो लिखवाई गई सी अप आई बला एदे वेचे शामल है इस करके बले वाली है तो एक किसम नाले गल जड़ी है असपश्ट करन दे वास्ते ही शायदे नाम लिख्या गया हो तो दूजा शक्सानु जमें अप आग्या गल किती सी के देच पांजी साखिया हो जी यहां जी इच बाबा हंदाल जी दी जड़ी है ओ उपमा कीती गई है तो उनानों वड़ा दिखाया गया है एज जड़ी साड़े दमाग देच होर शक्क पूरा कर दें दियां पका कर दें दियां के एज जो जनम साखिया है इदा मनौरत ही शायद ओ सी तो उदेच किस तरीके दे ना पाई बाले दे मुऊं या गुनानिक साथ दे मुऊं या किसे होर पातर दे मुऊं बाबा हंदाल जी दी उपमा कराई गई है उदे अपा थोड़े जनमने देख लिए ते गाल जड़ी है ओ और सपष्ट हो जांदी है एक साखी है इदे वेच जिदा से लेख है कुना सिद्धा दे नाल गलबा तुंदी है ते पाई मरदाना जी ते गुनानिक साथ जी दी गलबा तुंदी है ता गुरू साथ कहन दे हन के पगत कबीर जड़े सानों बाकी सारे पगतानों उपर श्रेनी दे मनें गया ते उनने किया है के मेरे दे हन तों सौ वरे बाद बटाल परगने विच कबीर दी पद्वी वाला एक जट हवेगा जिस दा गुरू मेरे वाला ही हवेगा क्योंकि एक होर साखी दे विचे दसे आगया के गुर्नानक दे कि बाबा जिंदा दे से आया जिएजेटी ते किबीर जी गुरुनाने ते हजडाय उदे ही चिले दसे गए हम तो ओ कहन हम के ओ मेरे Este ह ng 니 तो सौ साल पिच्छों पैदा होन वाला जिडाय रही मेरे वर्गा ही होगेगा मेरे मेरे गुरू जिसा गुरू मेरे वाला ही हुएगा एक उच्ची कबीर दी पद्वी आला हुएगा फिर एक और तहां दे दसे आ गया है कि सब तो उपर कबीर है उस तो बाद बाबा हंदाल है तो फिर बाबा नानक है एक होर साखी है जिदे प्रैलाद पगत केंदा है कि गुरू नानक दे दे हान तो सौ बरे पिच्चों एक होर पगत पैदा हुएगा जो वड़ा पगत हुएगा ते गुरू नानक तपे नालो उपर दा हुएगा वो शैर वटाले दा जात हुएगा ते प्रैलाद पगत ने अखीर दे उत्ते एक हो लाइन कई जड़िये साखी देविच दर्ज है सौन पाई पावें कोई रांज हो गया है पावें कोई खुशी हो गया है ओ कबीर अते नानक तो वद्ध होसी तो इस तरह बाबे हंदाल नू उना तो हमी उच्चा करके ओ दस्या गया है फिर एक हो था दे उत्ते कवता दे रूप विच लिखिया है ओ गुर्णानिक साव दे मुऊ गुर्णानिक साव वाच्चा कह के जड़ा देता गया है हिस्सा ओदेच किया है कि एक कबीरा नानक दोए तीजे होर हंदाल जटेटा जांको आप ने रंजन पेटा ऐसी किरपा करी कबीर तो दुजे नानक बंदी तीर तो इस किसम दियां पांचे साखिया को लहन जड़े विच बार बार दस्या गया है कि एक हंदाल जटेटा होएगा जो बटाले दे परगने विच होएगा उनों सिरफ कबीर जी तो थले दस्या गया है किते कबीर जीरे जन्ना दस्या गया है पर तो तिन वार जड़ा है, गुर्णानिक साहब तो उपर उदा दर्जा दर्जा दस्या गया है। हुन इसे टांगे दे नाले सारे ही विद्वान इस चीज नो कोट करके ए मन्दे हन के ए हंदालियां वनलों लिखाई गी। इस तो गे जे चलिये ते हुन तक दी जो भी विद्वान दे विचार सनु पढ़न मिले हैं, सारे विद्वान इस गल बारे सहमत हैं के पाई बाला जो है, ओ एक मनो कल्पत पातर है। करम सिंग हिस्टोरियन जी दे शवदान दे विचता हैं के एक पोल कल्पना है। और आज तक किसे विद्वान ने ऐसी कोई खोज साड़े सामने नहीं रखी, जिदे नाले से दो सके के पाई बाला नाम दा जड़ा वेक्ती जड़ा है, ओ एक्चुली उन्हें जनम लेया किते हो होया। पर बाले वाली जनम साखी बड़ी सेनम देना ले ता भी इलाज कर देन दी है। के आखरी साखी दे वेच पाई बाले दा चलाना जड़ा है, ओ दिखाया गया है। और खडूर साफ दे विच दिखाया गया है, गुरू अरजन साफ, गुरू अंगद दे पाश्या वनों दस्या गया के तेरी जिंदगी हुन बस एक काम जड़ा तू करना सी कर ले है, हुन दो मिने हो रहा है जिंदगी, ते तू इते ही रहो, तो खडूर साफ दे विच्ची के गुरू अंगद साफ ने आप ओदी वी चितानू लंबू लाया, उन इदे कोई जिकर नहीं है के उदा परवार कौन सी, कि ते रहनदा सी, उदे पतनी, पत्तर, या होर कोई औलाद, क्योंके आमता और दे उते, जदों किसे बज़र्ग दी डथ हुन दी है, ता लंबू लान दी सेवा जड़ी हुन दी हो, पर इत्ती होदा कोई जिकर तक नहीं है, इस सारा कुछ बिलकुल अलोप है, उदे बरे कोई गयल नहीं है, और जे तुसी आज खडूर साफ जाओगे है, ता उत्थे तो हनो उत्थड़े दे, या समाद कहा दें दे हनो दे दर्शन हो ज कि एद उते इतराज होनगे, कि पाई बाला कौन सी, कि ते जनमेह सी, कौन दा माता सी, पिता सी, और इस सचाही नो कवर करन दे लेए, जे जनम दा सनू कोई और नहीं प्रॉपरली सनू दस सके, उदे परवार बारे बहुता कुछ नहीं दस सके, ता उदे मरन दा सबूत त जरूर काईम कर देता है, ते लोग की मत्थे भी टेक दे हन, ते कुदरती गाला है, कि ओए मन्दे भी हन के इस सचाही है, कुछ इसे तरह नदा ये कम जड़ा है, ओ ननकाना साब विच भी कीता गया सी, कि ओथे एक साखी दे विच ते ये दस्या गया सी, कि गुरू साब जदो तलवंडी आंदेने वापस, तो उबार आके पाई बाले दे, पिता दे, खुदे उत्ते आके रुख देने, ते उत्ते आके ही जड़ा है, उनना दा परवार, गुरू नानिक साब दा, पिता जी, माता जी, सारे उत्ते ही आके उननों मिल देने, पर हुन पता नहीं खूब मजूद है या नहीं है जिनने को मैं समझ सके हां जिनने को समझें दी कोशिश मैं किती हो दे मताबक हुंता हो थे नहीं लगदा पर ओ खूदे पारे मशुगूर है के जदो मारजी रंजीश सिंग गदी दे बैठा सी ते जदो हाले ओ शुकर चे किया मिसल दा सरदार बनेया सी ते ओदो मता टेकन लई हो थे गया सी ते उनने कोलों पैसे खर्च के ओखून ओएक नवा दे वड़ा रूप देता सी ओदी सेवा कराई सी तो इस तरीके दे नाल पाई बाले दा जड़ा करेक्टर है उननों सच्चा रियल सेद करन दे नियत दे नाल एहो जे काम काफी कुछ कीते गए होन जितो तक पाई बाले वाली कहानी है ओदे बारे था आसी बहुत कुछ समझ सकते हैं कि एक मनुकल्पत सी पर पाई बाले वाली साखी दावी का अपना इतहास है जड़ा सानू इदी इंपॉर्टेंस नू और जो इदे नाल होया उस समझन दे वास रही ते दासर भी सब तो वाद होया उदे बारे अपन थोड़ी जी विचार करनी है कि ए ता एक जड़ी ओधी ट्रेडीशन या पर पाटी जड़ी चली ओओ सी जड़े विच कोई तकरीबन असी तो नबेक दे करीब साखीयां जड़ी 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 सब तो पुरानी ओधे विच पंज साखीयां हंदाल बारे ते दो जड़ीयां गुर्णानक साव दे जीवन नू कलंकत करनो आसते जड़ीयां लिखियां गईयां ओवी सण पर जड़ीयां हुनके ते भी छपियां हुईयां सानू आम तार दे उते नहीं मिल दी एक ता पर पाटी चल दी रह है वो समय दे नाल पर चलत हो गया जिवन जो लोका नो इस गयाल दी समझ लगी के ए पांज साखीयां ते जड़ीयां दूजीयां दो साथ साखीयां हन ए बिलकुल ही किसे तरीके नाल अक्सेप्ट नहीं हो सक दियां ता ए हो जी यह लिखता मी उतारे भी मौजूद हनके ओ साथ साखीयां विच वो कड़ देती हैं गयी हैं और एक कईये के मलब एक दंत कथा पर चलत हो गई कि जनम साखी लिखवाई तक ग्रौंगत साथ नहीं सी पाई बाले को लोगई लिखवाई सी उनने दसी सी पर एदे विचे कुछ साखीयां हंदालियां विच्च मिक्स करक ते ओ फिर कड़ के लोका ने लिखनी है शुरू कर देती हैं उन एदे नल की हो गया कि बाकी जड़ी जनम साखी है ओदे विच जो गुरौनानक साथ दे चरितर दे जुपते वो टंकन कीते गए हैं उननों होर कलाम बान दे विच निवा दिखाया गया है पाई बाले दा कर एक्टर जनम साखी दे विच ओदी लोड़ भी है या नहीं है इना चीजां दे बारे जड़ा है ओदे विच कुछ भी नहीं उनने कीता सिरफ ओ पांच साथ साखीयां कड़ देती हैं ते उस तो बाद की हो गया कि ओओ उदे उतारे होने शुरू होगे ते एजडी ट्रेड जी सांग जिनने अपना सूरज परकाश गरंथ अठारा सो तरवंजा दे विच जाके मकमल की था उनने इस तो पहला एक होर गरंथ लिखेया सी गुर्णानक परकाश तो और प्रैक्टिकली उनने इस जनम साखी नू सही मन के दियां बहुत सारी अंगला हो दे विच जाक दे करीब दे वर्शन संडे को मजूद हैं जिदी यां गिंती भी समय दे नाल बदी कई जिनने होल लिखारी होए चाहे हो मेमा परकाश सी या होल लिखारी सान उस समय दे इस समय दे दरान सूरज गयानी ग्यान सिंग तक जड़ा वीमी सदी जाके जिननने अपना गरं जन वाली है ओए है कि जड़ी मोर लगाई यो पाईसन तोक सिंग जी ने लगाई उनने जड़ा गुनानक परकाश दा गरंथ लिख्या ओदे वी चेदी पूरी उनने व्याख्या की ती भी यह की होया किस तरह होया मैं उनने लिखी वर्डिंग पढ़ रहा हां जी पूरव पूर्थी जो लिखी सी नानक इतिहास लिखवाई अंगद गुरू बाले बचन परकाश तो एदी हिस्ट्री उनने दिती है कि इदे विच मैं बहुत लंबा है तो मैं थोड़ा जा पढ़ रहे हैं आप जी दे सामने उदे इच उनने हिंदालदा लिखिया है कि अमर्दास गुर्टे पश्चाता रामदास ते पावबखे आता तिन हदूर सिख पयो हिंदाला तांपर सिरी गुरू बाथ किर पाला टैल देपकी अधिक करी माने स्थिर ने डोलन देई पूरान सिख होई सुख पाया मानत गुर की सदार जाया तो इसे तरह ही अगए जाके ओ लिख था कि जड़ा प्रिष्ट सिया हाथ तर बंदे सोई अब तक तिनके है एचाली बख्ष करी सिरी गुर्जे टाली ते की संतत के विखे एक साकत का नीच सिरी गुर्णान के तहास जो आवा के कर बीच गुरू अंगजी लिखवाई बाव ने लिखी रही एक थाईं एक बीर बंसी मिलता ही सोपो थी पड़ गुनमन माही करक करम अनसोद बनाई अपने वड़न की कीरत पाई बचन अनुरत अनुचित लिखे समदाए जिनने पड़न ससन अग पाई तो ए सारी जो उनने कथा लिखी काफी लंबा दे आए उननना है इदे विच कोई दास पंदरा पॉड़ी याँ दे विच लिखिया हो यहन तो उननना दा मुख वे कैन दा पाव सी के गुरू अंगज देव साहिब जी दे वेले एक जनम साखी तियार होई एदी होड कोई नकल त्यार नहीं होई तो बाबे हंदाल दी उलाद दे विच्चों एक साकत ने एक कबीर पंथी दे नाल मिलके जनम साखी विच रळा पाउंदी साज़िश की ती मूल जनम साखी नो ब्यास द्रया विच सुट देता गया ते एदे पिछे जो पावना कम कर रही सी अपनी चेलें दी गिंती उदे इच वदा करना सी संतोक सिंग्जी ने कुछ भी नहीं दस्या है इना ही लिखिया कि आपने वड़ियां दे पर डियाए की ती गुर्णानिक साव तो स्रेश्ट दस्या ते फिर ए सारा कुछ करके जरी असल पोती सी उन्हों ब्यास द्रया दे विच सुट देता गया होन तक एही कहाणी सानु एस विचार वाले कथाकार सानु सनौंदे आ रहे हैं जो कभी संतोक सिंग्जी ने लिखी सी तो एस सारा कुछ होन तो बाद असी कह सकते हैं कि ए जो जनम साखी है ओ कई रूपां दे विच पर चलत हो गई जो है कि मैं पहला जिकर कीता है शुरू दो इचे दे इच कोई तकरीबन नबे कु साखीयां सनौं फिर हौली हौली वद्दियां गहीं हैं कई लेक का ने जिनने भी उतारा कीता हूनने दो चार साखीयां होर पा दे नहीं है या वज साखीयां पा दे नहीं है तो जदो है शपनी शुरू होई तो इदी गिंती तक्रीबन टाई सो तिन सो इस इस गिंती दे विचे छप रही सी ते शायद साखियां आज भी दे विचे नवियां पह रही हैं हों के नवे लेटस्ट एडिशन जेना देनाल सब तो बड़े लिखके पाया जानदा है तो इट इस लाइक का फ्री फॉर आल अठाना सो चौतर दे विचे दी फिर छपाई हुई एक लहौर दी पॉब्लिशिंग कंपनी सी चराग दी इन कुदब फ्रोश उन्ने छपी पर उन्ने वी सैनब करके उदे विच्चों जडियां ने ओ पुराणियां जडियां कंट्रवर्शियर साखिया अशियो सारी यह कड़ देती हैं फिर मुंशि गुलाव सिंग ने चपी फिर एक लंबी लड़ी चल दी रही जड़ी आज भी जा रही है आज भी यो चप रही हैं बदस्तूर चप रही हैं कि पाई बाले दी जनम साखिय आज भी असीय कह रही सी कोई समा सी यह दी कथा प्रकाश ने लह लही है यह ठीक है कि सूरज प्रकाश दा आकार बहुत वडेरा है तो उन्हाने शायद इस तो काफी वदिया तरिके दे ना लिखी होएगी पर ओवी जितों तक गुर्णानक साब दी जीवनी दे सबंदा है और बाले वाली साखिय दाही एक सोदे आया पाई बाले वाली आत्मा ही उदे वेच चल रही है इवन ग्यानी ग्यान सिंग जी ने वी जिड़ा अपना ग्रंथ लिखया उदे वेच भी पाई बाले वाली साखिय नों ही इसे चीज नों ही मान के कि मिलावट कुछ कीती गई ते फिरो कड़ देती गई बाकी सारी उननों कोई चैलेंज करन वाला सिक कौम दे अंदर कोई नहीं है वो जो लिख दे वेए वो सब कुछ ठीक है तो ए जड़ियां सारीयां मिथा चल रही हैं से उननों करम सिंग हिस्टोरियन जी ने अपनी पुस्तक कतक के विसाग जिदा अग्यवी असी जिकर कर चुके हैं उदे विच उननने काफी हद तक नों कीता पर साड़े सामने एक स्वाल पैदा हो जन्दा है कि ए साखी इननी पर चलत और सारीयां ही उस तो बाद दा इतियास पाई संतोक सिंग तक दा और इतो तक कि आज भी जिनननों सी मौडलन अपने इतियासकार कहन दे हैं वो बहुत सारीया साखीयां हैसी हां जडियां केवल ते हैवल पाई बाले वाली जन्दा साखी इच मिल दे हां उन्होंनों ہिसी उस से तरह ही रपीट कर दे आ रहे हैं इस सादे लेगी सवाल पैदा हुंद़ा है कि एक पाद से पूरी तरह इस बाले नंु मंन कड़ते हां ककलपना कह हैं नाल ही एदे विच जो गल्लत है घएँ आ गया आगया है अन्हां इनुमी गल्त कहन है पर एविए एक सच है के एदे विच չी जो नमी ऋ साहखिया कडियां गई है जो नमे पातर पाये गए उन्वी आज तक जिड़े आजे सूलज़े होई तě आशकार को यह कि लिए और अनुंन् मॉसे टरह साउने सामने रक्ड़े आ रहे हैं। तब फिर सवाल पैदा है कि पॉपुलर किस तरह हुई। हैं, यहीं पॉपुलर हो गई के आज तक किदा असर जारी है साथे तकुर्णी आज About समझ सकते हैं कि this is more like है कि it is an omnibus edition of जनम साखी जनियां इस तो पहला जनम साखियां होई हैं उस सारियां दियां ही तगरीबन सारियां साखियां किसे ने किसे रूप दे विच केवल कुछ सारा कुछ देच पहला ही मौझूद है तो इन्हों रचन मेले जिड़े असी अगे गाल किती सी के कोई गुरख दास ना दा वेकती रड़ा मौला लहूर दे विच्रेंदा सी जिन्हों लिखारी दे ता और ते हाई किता गया हंदालियां उन्हों उदे कोल परातन जनम साखिय हैं ते ही जन्हे वर्षन हो तक मजूद सान ऊ सारे सान ते मेर गडार केश्वड़ा सबंद है तो और फागगे जदो मेर बांदी साखिय करांगे होठ थोड़ी जोरी जी गल करांगे इना से विच नेड़े दे सबंद सान्दे एक गड़े नाल कावी मिलगे कांवां दे लगदे हान। उन्हे दी पॉपॉलरिटी दा एक वड़ा कारणे सी के जड़ा इनू जनम साक्री नू लिखन वाला सी गेकती गोरखदास ओ बड़ा एक स्केल्ड राइटर बड़ा हुनरमांद राइटर सी उदे लिखन दा टांगे जड़ा है ओ बड़ा एक कईए के स्माजक तरीका हुनदा है स्माजक सबंदा दी परवारक सबंदा दी रिष्टेयानू ओ दी उन्हों डूंगी समझ सी जस्तरा बेबे नानकी जी दा ते गुर्णानक साव दे आपसी सबंदा सी जिन्नेवी जिदीवी किताब दे विच असी पढ़ दे आंके उनना दा किस दा प्यार सी थे और किस तरह निया गल्ला उनना दी आपसी चुंदिया सांग उस सारी निया सारी इससे जनम साखी बिच्चों ही यसी लेकर पड़ दे उएक को बड़े साइकलाजिकल वेदे नाल उनने हर चीज नूं बेलड़ अप कीता पूरिया साखिया नों ही उसे तर पॉचक तरिकाव सी होदा जड़ा के पड़न देच भी लोकानों स्वाद आंदा सी ते ओधे करके दी पॉपॉलरिटी दिन बदें जड़ी है उकुदर्ती तौर दे उत्ते वद्दी गई फिर ओ लिखारी दी जड़ी पॉटिक इमेजीनेशन सी हो भी बड़ी जबरदस्त सी कई ता नमिया साखिया उनने जोड़ियां जड़ियां पहला किता भी नहीं मिल दिया सानू तो जित्ते उनने पॉराणियां साखिया नों रुपीट किता थे ओधी शबदावली उननों पेश करन्दा टंग उदे विच जड़े ट्विस्ट और इंट्रेस्टिंग जड़ियां चीजां पाणियों दिया ने ओने बड़ियां पाईयां यह ने जड़े करके उस सारी हां साखियां बड़ियां रौचक बन गईयां तो लोग का नों बहुत अपने वाल खिच दिया फिर इदे विच एक होर चीज जड़ी बड़ी सनुस्पष्ट होके मिल दी है कि एदे इच त्यागी दी पावना त्याग दी पावना अतीद दी पावना बड़ी परफल है और इसी जान दे हां कि जड़ों बिखडा समा आया ते गुर्दवारे यह दी गुर्तामा दी त्याग वाली विचारता रहा बहती सी क्योंकि ओ सनातन मात और योग खास करके योग मात तो बहुत प्रभावत संद और जिधे विच योग दे हैं श्टों नो मिल जान दे हैं तो ओ चुके एदे विच साख्यां सनौन वाले परचारक जड़े संद ओ त्यागी बिर्ती द और इस जनम साखी दे विच त्याग दी पावना नो बहुत उच्चा गिने गया है बार बार गुरुनानक नो वी अतीत क्या गया है त्यागी क्या गया है त्यागीयां दी सेवा कर दे दिखाया गया है तो इस तरीके दे नाल उन माया तो ने ले पोना दे उपदेशां दे बार बार पाई गई है कि बंदे नो अतीत होना चाहिए दा है माया तो उच्चे होना चाहिए दा है इस किसम दिया गल्ला एदे चानेका ही मिल दी हान जो गुर्णानक साथ वह भी अखवाईयां गया हन ते एक उदरती ताउर दे उत्ते जड़ा त्यागी तब का सी जड़ा साथे परचार दे परबंद दा काबस सी अनुए चन्गियां लगनियां ज़रूरी सी थे इनु पैट्रो नाइज होनाने लाजमी ताउरते करना ही सी तो दूजा यदे विचे योग मद्दियां जिरियां गल्ला ने ओवी काफी यदे विचे व्याखिया होडी है मिल दी है जेसी कई है कि बहुत वड़ा उना थे उत्ते अशर है उना दा पैरावाद देख लई है ते सरैंसें देख लई है बबा सिरी चंजी दे बारेता उधासी मत जड़ा है और योग माद्दी सादना तो बाद ही उनने किया जंदा है कि शुरू कीता सी ते योग माद्दी यां सिदानतां देविच करामाता दी बड़ी महांता है खास करके जड़ा ओस्वेले दा साड़े पंजाब देविच बहुत जड़ा चलन सी नाच योगी जिना देनार गुरुनानिक साथ दियां कई वारी गोश्टां होई तो ए सारे जिनिया करामाती अंश पाया गया है पर जिना वार के एदेविच उनू बिलकुल ही सिदान दे बराबर या होड दुझे तर्मादे जड़े करामाती पुर्ख गिने जान दे आन। उनना दे बराबर जड़ा है पर गुरुनानिक साथ नू खड़े करन दी कोशिश किती गई है ए दोवे चीजां में एक गलवी जड़ी है इननो निर्मले हाँ ते उदासी हानो अपील करनी सुबावा की सी जड़े करके साखी दा परचार बहुत जएदा हुए है तो जो कुछ भी ऐसी इदे विच है साड़ी एक कमजोरी हों तक रही है कि एस जनम साखी दा असी कोई सांटिफिक तरीके दे नाल अनाल अनालिसिस हों तक प्रॉपर तरीके नाल असी कर नहीं सके एक बहुत वदिया अनालिसिस जड़ा है सिर्दार करन सिंग हिस्टोरियन ने कीता जड़ा के सांट उननी सो वी और ती दे दर्मयान वी चुना ने कीता जली पुस्तक सी कतक के विसाख असी होते नाम तों अक्सर समझ बैठ दे हैं कि शायद सिर्फ कतक ते विसाख दा जड़ा गुर्परव दा सत्गरुजी दी जनम मिती दा जड़ा चुमेला है सिर्फ होते बारे है परे चुके चुमेला जड़ा है यह पाई बाले दी जनम साखी दा ही खड़ा कीता होया बाकी सब था हमां दे उत्ते तो एड़ा जनम दी मिती बाकी जनम साखी हैं दे विच मेर बान वाली लगी या परातन दी प्रमपरा दिये जनिया ब्रांचा है तो विसाख है पर पाई बाले बाले जनम साखी दे विच कतक दी पुन्या देती गईmar़ तो इस कर के जदो ए निरْना करना से पाई करम ने ते ओदे वास्ते सब तो पहला एस जनम साखी दा पूरा दियान करना जड़ा है ओजरूरी हो जानदा सी और उन्हाने ओदे विच कीता है उस किताब दे विच ते हलांके नाम नाम ना कतक के विसाख है पर यह मुख ता और ते देखे आ जाए यह दा मेंन कॉंटेंट जड़ा है पाई बाले वाली जनम साखी दी एक क्रिटिकल अनैलिसिस है जड़ा कि उन्होंने बड़े साइंटिफिक तरीके दे नाल कीता सी तो एक पहला जड़ा है उनीसो बती दे विचे दा दुज़ा एडिशन पबलिश होया ते उस्तो बाद मेरी ग्याद दे विच नहीं है कि उस्तो बाद कदी एक किताब छपन देती गई होगे उदों ही वड़ा तंतर ओदे खिलाफ खड़ा हो रहा सी छपन नहीं सी दिती जा रही ते शायद उस्त बाद दा किते मेंने को हिंट नहीं मेलिया ते लग पाग पंजाब पच्वजा साल या साठ साल दे बाद उदे उत्ते एक रिसर्च होई जदा जिकर उसी पहले भी कीता है डॉक्टर गुर्बचन का और दी जिनने नहीं पी-एच डी दा टॉपिक बनाया दे दे उत्ते ब लो ओदे विच अपनी किताब दे विच जड़ा वर्शन उनने मूल रठ जिदा उनने कीता सोलां सो अठवजा वाली जड़ी जनम साखी डॉक्टर करपाल सिंग जदा जिकर कर दे ने उसे दे अदार दे उत्ते ही उनने उननों प्रिंट कीता ते एक प्योली अकादमिक सो अच्छ दे मताबक उनने उदे विच व सारीया साक्यां भी चाप देती हैं जिनन दे उत्ते साड़े समचे पंथनों इतराज होंदा है उनना दा ते पाव शायद होएगा के देखो भाई ये दे विच उननने की की लिखेया है ते यसी ये ना पंच साथ नों चाड़े के ते बाकियां सारेया नों मन्नी बैठेया और एच छपंदी देर सी के एदे उत्ते एक बहुत वड़ी एक तंतर खड़ा हो गया प्रोट दी नहीं है और इस तो बाद किसे ने पाई बाले वाली जनम साखी दे उत्ते कोई क्रिटिकल अनालिसिस या रिसर्च करन दी आज तक किसे ने कोई हमत नहीं की तो फिर सुआले पैदा है कि जे असी ही ये फैसला का लिया है कि एस पुस्तक नों जिरे विच इनना कुछ पर लिखे खड़े करदा है प्राबलम्स क्रियेट करदा है तो यह जावदा है कि एक अन रिटन एग्रिमेंट्स मुच्छे पांत दे विच है कि असी ये दा अनैलेसिस या दी स्टडी अगों नहीं करनी तो जदो तक ये स्टडी नहीं होंदी तो इस से तरह ही चल दा रह करेगी तो इदे विच जड़े पुल एक्खेने तब फिर इननुहाल कौन करेगा उन ए जनमसाखिया साड़े जदो बाले देशां दे विच दूज्जे तरमादे विदवाना ने स्टडी करना हुंदा है ते इस साड़े लिए जनमसाखियां एक वड़ा अड़िका बन जा बटाले जड़ा इनना दा वड़ा सेंटर है वेरिंग यूणियन क्रिस्टियन सेंटर है उतर ओ थे ओ मिशनली बनके आया सी आ ते ओन्नू सिक्पांदी हिस्ट्री realities जड़ा इता ह Iya Techis कि उने सारी उमर्ट फिकांडी हिस्ट्री दे उत्थ ही कम कीaty तस्छ excessive सीट उत्थ कौन है की है उडियाँ बाथ सारीों किताबब वान दे वेच जित्दे ऑसिट लिख दै उनचुक किह सी काम Umож ने बहुत मौडन तरीके दे नाल जो रिसर्च करन ददा टांग आजकल दे दमाने इच गनिया जान दा हो ते मताबग कीता ते हो बड़ा परवानवी चड़या ओहर किताब दे विचे किसे ना किसे टांग नाल किसे द्रीके दे नाल जनम साखियानू लहां दा है ते जनम है पर शबद एही वरत है कि जो गुरुनाने कि दा मित्थ सिख्छां दे विच पर चलत है ओ ए है ते फिर जनम साखिया नू ओ समेराइस करके साड़े सामने रख देना है अनैलेसिस होने बहुत जबरदस्त कीता है एक नहीं चार किताबाने मैं तो अडिनाल एक ओदी ओमनी बस एडिशन जड़ी तो अडिनाल सांजी कर रहे हैं जे नजर आ जावे के सिक्स एंड सिक्षिजम एक काफी चार किताबाँ है दे विच ओदी हैं छपियों हैं ते चारे किताबाँ दे विची उनने जो गुरुनानेक साथ दी गल करनी हैं दी है ओ और किसे एतियासक सुर मपकिन ही नहीं हैं impossible हैं पर यकीन नहीं किता जा सकता इन्या को प्राबेबल हैं तहे एन्या को ठीक हैं तो बड़ी थोड़ी परसंटेज जड़े बेसिक फैक्ट्स घंगं कृणानेक साथ दे अनना दे जनम बारे उनना दे करतार पुलनूग साउम पारे सुल्तान पुर स्टे बारे वो दे बारे बिलकुल बेसिक फेक्ट्स नो ही यो गिंदा है कि इन वसी हिस्ट्री कह सकते हैं बाकी ते सारा गुर्णानिक साव दा एक मित जड़ा है हलांके यह नहीं है कि आज सिच्वेशन बिलकुल इस तरह है बहुत सारी यह रिसर्चेज उनना दे जड़े दोरे हन पर चार दोरे हन उनना दे उत्ते भी उनना थावा दे उत्ते जाके भी बहुत सारे लोग का ने रिसर्चेज कीती हैं पर इस सारा कुछ होंदे बावजू भी आज जो पूरे जगदे सामने इसी गुर्णानिक साथ दा जड़ा नक्षा जीवन दा नक्षा असी पेश कर रहे हैं ओ मेकलियोड वाला ही नक्षा है ते जिन्नों पढ़के सिखी दा जड़ा अरंब है ओ एक ऐसे अदारतों एक ऐसे बेस तो शुरू हुंदा है कि जिन् सिंग अर्वेंद पाल सिंग मंडेर हर्जोत सिंग अबराए इस सारे उससे ट्रेडिशन नों ही अगे लेके जा रहे हैं जिन्ना को मैं उनन पढ़िया है उनने मताबक इस सारे जड़ा तंतर पूरा खड़ा हो गया है जड़ा जड़ा आज बाल ले देशां में साड़िया सिखिन दे बाए इनिवस्टी एंडे विंच चीर्स नों ह हैं और इस सारे आने बाने तरीके ते नहाल साठे मुड़ा सदानता सैंडे बाड़े चोपन दे नालो किसे ना किसे तरीके नहाल साळे ज्रूर मार दें क्योंकि उन्हानु पता है कि उन्हान दी इस तरह दी ही गल जड़ी है वेस्टरन स्कॉल जड़े academic circles है उन्हान दे विच accept कीती जाएगी क्योंकि जो नी ली जड़ी है ओ मेकलियोड ने पादेती है ओ उदे उते ही चल दे हैं तो ए जन्म साखियां साड़े लई सिर्फ यह नहीं है कि सिर्फ जन्म साखियां ही साड़े लई चीज होंता क्रियेट हुए हैं जिदा एक प्राइम एक्जामपल मैं बाला जिरी जन्म साखियनों लेके ले रहे हैं साधेले प्रावलम एए है के जड़ियां असी साखियां आम इतयासकार जिननों असी बड़े चंगे इतयासकार भी मन दे हैं उनने भी जड़ियों वerto यह हैं, उनने दे विच्छों मी बहुत सारी हैं। जड़ियों के असी होर किसे जनम साखी दे विच शानू मिल दीया ही नहीं हैं। और असी मलोग देते एकदम सानू सोचना पहेगा यह जो कछ भी इसी साखीय हैं। लिख रहे हां, फट रहे हां, सुना रहे हां जिनह दे विच असी साच्पदी छांदी साक्षी जड़ी है उसी पहली गेंड सकथे हां तक क्छा साथा स pomगता साथी सांनु किते होल नहीं मिल दी फिर उसन बाद एक साकीह दे विच है सिल्टानपुर जान तो जस्ट पहला गुरू साथ दी कतीत नो लोटा थे अपनी छाप जडियों देच लिखे आओ दान करन दी फिर मुदी खन ने दी साखी दे बारे एक बड़ा फरक साड़े सामने एंदा है कि बाकी से जनम साखी आदे विच जो सा नो दस्या गया है कि के लिखे डी नाजक्री कीती ओए के डिया इक एकाहूंटेंट दी यो कैशीर दी नाक्री दे निरे जांग जाबएछ दिया पर सिर्फ इससे जनम साखी देवीच अने मदी घुर कई गई गई घयी है और दे ही चको मुदी ख़न देविच दो वरी उना दी शिकायत होई द तो शेतर विच गुर्णाणक साव ने मास रेने हैं, ओवी सरफ हेदे इच मिल दी है, और किते नहीं है, टाके ते बंगाल दी हैं, जड़ी हैं साखी हैं, ओवी सरफ हेदे इची मिल दी हैं, पंजा साव दी साखी हैं, और किते नहीं मिल दी हैं, और जड़े खोजी हैं, कही आने ते भी लिख देता है कि एक गुर्द्वारा पहला है एक्जिस्टेंस इची नहीं सी अमार जार रंजीस सिंग दे टाइंग दे उत्ते बढ़िया ते ओदो ही ये सारा कुछ कड़िया गया लोका ने ये भी लिख देता है तो सैदपूर दे विच जड़ा पाई लालो ते मलक पागोदी जड़ी साखी है ओवी सानु इत्ही मिल दी है जड़ी उत्हों दे नाल कॉनेक्टेड है एदा थोड़े बहुत फर्रक दे नाल भी एक दो वर्शन सानु हो दूजिया जनम साखीया दे इच भी मिल दे हैं पर ऑसे इस से मताबक ही यो सारी वियाख्या कर रहा हैं औरे सारीया उसाखीया हैं जड़्यों साडे विच बहुत परचलत हैं असी आप अपने बच्चे आनों सनांदे हैं ओ बच्चे सुनके दे जवें मो Dalai काने दी साखी है यो पनजा साफी हो इच पच्चे साखी है ओदेच भी बड़ा इंटरेस्ट बंदा है उन ए सारी है चीजां एक बड़ी रिसर्च दिया मोताज हन के असी किस तरीके दे ना लेना नो असी गुर्णानिक साब दी हिस्ट्री नो प्रॉपल ले लिखना है को कि पाई बाले दी जनम साखी जैसी देखिए ओ पाई संतोक सिंग दे अकाउंट देवी चोसे तरहीं आई गया निगया तो चुपके पाई वीर सिंग ने जो इतियास गुर्णानिक साब दा गुर्णानिक चमतकार इच लिखिया है ओ तगरीबन तगरीबन चुपके ओ उससे तरहीं उत्थे पादेगी तो ए जनम साखी असी य आज भी फैक्ट आफ लाइफ है साड़े इतियास विच साड़े जीवन विच रोज मरा जीवन इच भी यसी यह साखियां सुना दे हाँ पढ़ दे हाँ ते डिसकस कर दे हाँ तो ए पूरी इंपॉर्टेंस अनु इस्ती समझनी ज़रूरी सी के ए एक जड़ा कम शुरू हो बाले दाजी दे औरिजिन्स दे बारे कई शंके ऐसी कर चुके हाँ खास करके मैं विशेश तार दे होते पाई करम सिंग स्टोरी अंदर नाम बार बार ले रहे हाँ मेरे सावना लून दी ओ जो किताब है ओ सब नू कटो कट पढ़नी चाही दी है ताके सानु ए चाड़ना होईया होनगी है जी बहुत सारे शवद भी और योग वरते गए होनगे विशाई ऐसा सी उल्ला दी खिमा कर देनी जी वाह गुर्जी का खालसा वाह गुर्जी की का तो